अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Chicken Buns, जो बनाना बहुत ही आसान है और हम इन बंस को बड़ी आसानी से घर में तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हम बंस का आटा तैयार करेंगे और इसके बाद filling. आटा बनाने के लिए हमें चाहिए 500 gram plain flour, 2 tablespoon sugar, 1.5 tablespoon yeast, 1 teaspoon salt, 1 egg yolk and 2 tablespoon oil. एक से डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल करेंगे, जिसमें हम आधे पानी में हम yeast और Sugar को ऐड करेंगे और बाकी पानी जो है जब हम डो तैयार करेंगे उसमें ऐड करेंगे। Yeast को बोल में ऐड करेंगे। हमने इस yeast को 15 से 20 मिनट के लिए इस पानी में मिक्स करके रखना है ताकि yeast अच्छे से एक्टिव हो जाए। Sugar ऐड करेंगे और हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें ऐड करेंगे और इस मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कोई लम्प्स नहीं रहना चाहिए। और इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। और आप देख सकते हैं कि yeast अच्छे से एक्टिव हो गया है। मैंने इस मिक्सचर को, अम, इजी यूज़ करने के लिए एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया है, ताकि जब मैं डो तैयार करूं तो उसके अंदर पानी डालना इजी हो जाए। अब हम डो तैयार कर लेंगे। मैंने मशीन का यूज़ किया है, अगर आप चाहें तो आप हाथों से भी गूंद सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Oil ऐड करेंगे, salt ऐड करेंगे, नमक, और सबसे पहले हम इन चीज़ों को मिक्स होने देंगे 2 से 3 मिनट के लिए। और आहिस्ता आहिस्ता करके हम इसमें वो yeast और Sugar वाला पानी ऐड करते जाएंगे। मैंने, मैंने इस डो को बनाने के लिए तकरीबन 1.5 कप पानी का इस्तेमाल किया था। आप ग्रेजुअली पानी यूज़ करें और अगर आपको लगे कि और पानी की ज़रूरत है तो आप ऐड कर लें, वरना आप रहने दें। अब इस डो को हम 2 से 3 घंटे के लिए रेस्ट देंगे और ये जब ये अच्छे से फूल जाएगा, ये साइज़ में तकरीबन डबल हो जाएगा। चलिए अब filling तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 1 teaspoon ginger, 1 teaspoon garlic, 6 green chillies chopped, 1 medium size onion chopped, 2 medium size tomato chopped, 1 Capsicum chopped Shimla mirch, 1 teaspoon salt, नमक, 1 teaspoon red chilli powder, 1 teaspoon red chilli flakes, half teaspoon साबित ज़ीरा, 2 tablespoon sweet chilli sauce, 4 tablespoon fresh coriander, 1 cup cheddar cheese grated, 1 tablespoon lemon juice. चलिए अब इसको पकाने की तैयारी करते हैं। मीडियम फ्लेम ऑन करेंगे और इसमें थोड़ा सा oil ऐड करेंगे और साथ ही Ginger, Garlic और green chillies ऐड कर देंगे।
इनको थोड़ा सा ही दो से तीन मिनट के लिए थोड़ा सा कलर दे दें और साथ ही चिकन ऐड कर दें। चिकन को हम यहाँ पे थोड़े से मीडियम से हाई फ्लेम पर पकाएंगे, वरना ये अंदर से ड्राई आउट हो जाएगी। और साथ ही जैसे ही ये कलर चेंज कर ले, हम इसमें टमाटोज़ ऐड कर देंगे। टमाटोज़ को थोड़ा सा पका लें इसके साथ। दो से तीन मिनट ही ईच इंग्रेडिएंट को आपने पकाना है। अब हम एक Tbsp Lemon Juice ऐड करेंगे, साथ ही शिमला मिर्च ऐड कर देंगे, साथ ही अनियंस ऐड कर देंगे और इन सब चीज़ों को आपस में मिक्स कर लेंगे। अब ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे और ध्यान रहे कि आपका फ्लेम बहुत लो होना चाहिए, वरना आपके स्पाइसेस जल जाएंगे। इनको अच्छे से आप इसमें मिक्स कर लेंगे और साथ ही हम sweet chilli sauce ऐड कर देंगे और इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। और याद रहे कि आपका फ्लेम इधर भी लो ही रहना चाहिए, अब आपका फ्लेम हाई बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। किसी स्पून की मदद से चिकन को अच्छे से ब्रेक कर लें, क्योंकि ये तुम्हारे पीसेस थोड़े से बड़े हैं। फ्लेम ऑफ कर दें और अपनी filling को टेस्ट कर लें। अगर आपको लगे कि किसी चीज़ की ज़रूरत है तो आप इस वक्त ऐड कर सकते हैं। हरा धनिया ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लें और फ्लेम आपका इस वक्त ऑफ होना चाहिए। Filling को कूल डाउन करेंगे, प्लेट में निकाल लेंगे और तकरीबन आधे घंटे घंटे तक आपकी filling बिल्कुल कोल्ड हो जाएगी और आप इसको बंस में फिल कर सकते हैं। चलिए हम अब डो को देख लेते हैं। डो हमारा बिल्कुल तैयार है, जैसे आप देख सकते हैं ये साइज़ में डबल हो चुका है। अब जिस चीज़ पर आपने इन बोल्स को तैयार करना है उसको ऑयल कर लें। थोड़ा सा ऑयल लगा लें अपने डेस्कटॉप के ऊपर और जो चॉपिंग बोर्ड आपने यूज़ करना है, मैंने यहाँ पे चॉपिंग बोर्ड का इस्तेमाल किया है। सारी filling को निकाल लेंगे और इसको हम एक दफ़ा फिर हाथ की मदद से थोड़ा सा गूंदेंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा एयर है वो निकल जाए। बहुत ज़्यादा इसको गूंदने की ज़रूरत नहीं है, बस आहिस्ता आहिस्ता से ही बड़े प्यार से इसको गूंद लें और इसको एक लंबाई की शेप दे लेंगे ताकि हम इसके डो बॉल्स इजी से तैयार कर सकें। ये बहुत ही नाइस एंड सॉफ्ट डो तैयार होता है। मैंने इसको लंबाई की शेप दे ली है और अब नाइफ़ की मदद से जिस साइज़ के भी बंस आप तैयार करना चाहते हैं आप इनको उसी साइज़ में काट लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं 500 ग्राम मैदे के मैंने यहाँ पे तकरीबन 10 बंस तैयार किए हैं। तकरीबन आप चाहें तो 10 से 12 बंस इजी तैयार हो सकते हैं, क्योंकि ये अभी साइज़ में बाद में भी इंक्रीज़ होंगे। जब हम इनको बंस की शेप देकर साइड पे रखेंगे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए, तो ये अपने साइज़ में इंक्रीज़ हो जाएंगे। एक अवन ट्रे लेंगे और इसको ऑयल के साथ या बटर के साथ अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और हमारा अवन इस वक्त 180 पे ऑन है और हमें ये प्री हीटेड चाहिए।
अब बंस में चिकन को filling करने की तैयारी कर लेते हैं। इसको हाथों की मदद से ही मैंने थोड़ा सा बड़ा कर लिया है। अगर आप चाहें तो रोलिंग पिन की मदद से ज़्यादा बड़ा कर सकते हैं। इस तरह आप इसमें ज़्यादा चिकन ऐड कर सकते हैं। मैंने एक टेबलस्पून चिकन का ऐड किया है और एक टेबलस्पून ही मैंने चीज़ का ऐड किया है। अगर आप चाहें तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम इन बंस को filling के साथ बंद कर देंगे ताकि पकते वक्त filling बाहर ना आ जाए। ये स्टिकी सा डो होता है और आराम आराम से अगर हम इसको थोड़ा सा पुल करके बंद करेंगे तो ये अच्छे से बंद हो जाएगा। और अब जिस साइड से हमने इन बंस में filling की थी वो हम नीचे की जानब ट्रे में रखेंगे और इसी तरह हम सारे के सारे बंस तैयार कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें किसी भी चीज़ की filling कर सकते हैं, जैसे चॉकलेट की, मोज़रेला चीज़ की या कीमे के मसाले को आप इसी तरह चिकन के मसाले के तरह कुक करके इसमें फ़िल कर सकते हैं। हमारे बंस तैयार हैं। अभी 15-20 मिनट के बाद आप देखेंगे इन बंस का साइज़ डबल हो चुका है। अभी हम एक egg York लेंगे जिसको हमने ब्रश की मदद से इन बंस के ऊपर थोड़ा-थोड़ा लगाना है। एक Tbsp sesame seeds लेंगे। अगर आप चाहें तो आप इस egg York में थोड़ा सा मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। अभी किसी ब्रश की मदद से इन बंस के ऊपर हम egg York लगाएंगे। आप देख सकते हैं कि ये सारे बंस साइज़ में बड़े हो चुके हैं और इनके ऊपर हम sesame seeds ऐड करेंगे, थोड़े से स्प्रिंकल करेंगे। अगर आप चाहें आप इनके ऊपर पॉपी सीड या सनफ्लावर सीड्स भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपकी चॉइस है। और अगर आपके पास नहीं है तो कुछ भी ना ऐड करें। मेरा ओवन 180 पे प्री हीटेड है। ये डिपेंड करता है आपके ओवन के ऊपर कि आपका ओवन इलेक्ट्रिक है या गैस है। मेरा ओवन गैस है और ये 15 से हाफ एन आवर में ये तैयार हो गए थे। आप अपने बंस पर नज़र रखें, जब आपको लगे कि ये तैयार हैं तब आप निकाल लें। आप देख सकते हैं, अभी मैं आपको एक ब्रेक करके दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं कि बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी तैयार हुए थे। आप इनको लंच में यूज़ कर सकते हैं, डिनर में यूज़ कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मेरा चैनल देखने के लिए और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। अल्लाह हाफिज़।